गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि किंगडम गॉड ऑफ़ लैंड के लोग डेमन लॉर्ड क्यूसी से हाथ मिलाने को उसके पास आ गए थे, जिस पर डेमन लॉर्ड क्यूसी मान भी जाता है। पर ये सारा प्लान वर्ल्ड बिज़नेस अलायंस के द्वारा मिस निंगयूडी और जैंग को पता चल जाता है। अब आगे, जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में मिस निंगयूडी की मास्टर को परेशान होते हुए कहते हुए देखते हैं कि मेन गॉड लैंड का वो छोटा लड़का जिन सिन हाई रियल में है। ऊपर से तियान यान कॉन्टिनेंट में कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है जिसकी कल्टीवेशन लेवल सिन हाई रियल तक पहुंच चुकी हो। वहीं इसका मतलब यह भी है कि जिन यहाँ कुछ बड़ा प्लान कर रहा है। अब यह सुन पैलेस मास्टर निंगयूडी कहती है कि वर्ल्ड बिज़नेस अलायंस के लोगों ने बताया है कि जिन अभी अपने पपेट बॉडी का इस्तेमाल कर रहा है, जिस वजह से वो अपनी अभी फुल पावर का इस्तेमाल नहीं कर सकता है। वहीं हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट बात अभी के लिए यह है कि हम डेमन लॉर्ड क्यूसी की गर्लफ्रेंड को उस इन कॉन्स्टिट्यूशन वाली बॉडी को एक्टिवेट करने के लिए नहीं दे सकते हैं। पर ऐसा करने में हमारे साथ प्रॉब्लम यह है कि इमॉर्टल लैम्प इमॉर्टल टाउन में केवल उन्हीं लोगों को अंदर जाने दे सकता है। उनकी cultivation level life and death realm से नीचे है। अब यह सुनते ही Luo Zheng कहता है कि पैलेस मास्टर, आप यहाँ जानबूझकर अपनी कल्टीवेशन लेवल को सप्रेस कर रही थी। वहीं अब मिस निंगयूडी की मास्टर भी वहाँ थोड़े गुस्से में कहती है, निंगयूडी, क्या तुम यहाँ पागल हो गई हो? क्योंकि इमॉर्टल लैम्प जिस जगह में लोगों को भेजने वाला है, वो पहले से ही काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, जिसकी वजह से अगर तुम अपनी कल्टीवेशन लेवल को सप्रेस कर वहाँ गई तो तो पूरे के पूरे क्लाउड सेट को मुझे ही देखना होगा। अब यह सुनकर पैलेस मास्टर मिस निंगयूडी कहती है कि मास्टर आपको यहाँ चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं किसी भी तरह से पूरी सेफ्टी के साथ वहाँ से वापस आऊँगी। लेकिन तब तक मैं आपको और फॉर्मेशन मास्टर को मिल करके क्लाउड सेक्ट का ध्यान रखना होगा। अब यह सुन करके जैंग कहता है कि अगर ऐसी ही बात है तो मास्टर निंगयूडी मैं भी आपके साथ ही चलूँगा। अब इस पर मिस निंगयूडी वहाँ जैंग को अपने साथ लेकर जाने के लिए मान जाती है। अब यह देख मिस निंगयूडी की मास्टर भी वहाँ हार मानते हुए कहती है कि ठीक है, अगर Luo Zheng तुम भी साथ ही जाना चाहते हो तो तुम क्लाउड पैलेस का सभी रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हो। वहीं मैं उम्मीद करूँगी कि बचे हुए टाइम का तुम खुद के कल्टीवेशन को इम्प्रूव करने में लगाओगे। साथ ही इमॉर्टल टाउन से तुम सेफली वापस भी आओगे। तभी अब कुछ देर बाद जैंग क्लाउड पैलेस की ही किसी जगह पर बैठकर अपनी कल्टीवेशन को इम्प्रूव कर रहा होता है। वहीं उसकी बॉडी से काफ़ी सारी स्पिरिचुअल एनर्जी बाहर निकल रही होती है, पर फिर भी वो वहाँ सोच रहा होता है कि मुझे बचे हुए टाइम का इस्तेमाल करके मेरी बॉडी को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाना होगा। वहीं मैं ये भी महसूस कर सकता हूँ कि ड्रैगन प्रिंसेस ने मुझे जो ट्रू ड्रैगन का ब्लड दिया था, उसकी पावर अभी मेरी बॉडी के अंदर पूरी तरह से रिफाइन नहीं हुई है। इसलिए अगर मैं उसे यहाँ पूरी तरह से रिफाइन कर लेता हूँ तो, तो मैं ज़रूर डिवाइन पिल रियल में ब्रेक थ्रू कर लूँगा। Luo Zheng जैसे ही ये करना स्टार्ट करता है, वैसे ही जैंग के कॉन्शियस माइंड में वो रेड ड्रैगन गुस्साते हुए जैंग के सामने आ कहता है कि बेवकूफ़, तुम यहाँ उस ट्रू ड्रैगन ब्लड का इस्तेमाल अपने ट्रू एसेंस को इम्प्रूव करने के लिए करना चाहते हो।
अब ये सुनकर जैंग वहाँ सोचने लगता है, ऐसा लगता है रेड ड्रैगन पूरी तरह से अजूरा ड्रैगन से अलग है, क्योंकि ये ड्रैगन तो यहाँ मुझे कुछ बताने की जगह सीधे सीधे मुझे इतना ज्यादा डांट रहा है, पर कोई नहीं, मैं उसे सीनियर की तरह ही ट्रीट करता हूँ। अब इतना सोचते ही जैंग वहाँ पूरे रिस्पेक्ट के साथ में उस रेड ड्रैगन से वहाँ कहता है कि अब आप ही बताओ कि मुझे यहाँ पर क्या करना चाहिए। अब इस पर वो रेड ड्रैगन वहाँ बताते हुए कहता है कि उस ट्रू ड्रैगन ब्लड का इस्तेमाल करने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि तुम उसका इस्तेमाल यहाँ अपनी बॉडी को कल्टीवेट करने के लिए करो। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि वो रेड ड्रैगन अपनी फ्लेम पावर का यूज करते हुए जैंग की बॉडी पर अटैक कर उसे वहाँ टेस्ट कर रहा होता है, जहाँ वो कुछ देर बाद जैंग से कहता है कि तुमने यहाँ सुप्रीम बॉडी रिफाइनमेंट टेक्निक की प्रैक्टिस की है, इसलिए ये काफी हैरानी की बात है कि तुमने अपनी बॉडी को भी यहाँ कल्टीवेट किया है। पर फिर भी मैं तुम्हें यहाँ बता दूं कि तुम अपनी बॉडी कल्टीवेशन को इम्प्रूव करना चाहते हो तो, तो तुम्हें उस ट्रू ड्रैगन ब्लड का इस्तेमाल करते हुए खुद की बॉडी को थंडर लाइटनिंग से डिस्ट्रॉय करना होगा। और इस प्रोसेस में तुम्हें यहाँ इतना ज्यादा दर्द होगा कि तुम खुद ही मरने के लिए यहाँ भीख मांगने लगोगे। अब इतना कहते ही वो रेड ड्रैगन वहाँ जैंग से कहता है कि अब तुम ही बताओ, क्या तुम अब भी अपनी बॉडी कल्टीवेशन को यहाँ इम्प्रूव करना चाहोगे? अब इस पर जैंग वहाँ तुरंत ही कह देता है कि हाँ, मैं अपनी बॉडी कल्टीवेशन को यहाँ इम्प्रूव करना चाहता हूँ। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि Luo Zheng के सामने ट्रू ड्रैगन ब्लड एसेंस आ जाता है। तभी अब वो रेड ड्रैगन वहाँ जैंग की बॉडी कल्टीवेशन को स्टार्ट कर देता है। वहीं ऐसा होने की वजह से हम वहाँ देखते हैं कि जैंग की बॉडी यहाँ जलने के साथ साथ लाइटनिंग थंडर अटैक से भी डिस्ट्रॉय हो रही होती है, पर फिर भी जैंग को यहाँ इससे कोई भी परेशानी नहीं हो रही होती है। वो इन सभी अटैक को यहाँ काफी आसानी से झेल रहा होता है। पर यह प्रोसेस क्लाउड सेक्ट में होने की वजह से पैलेस मास्टर निंगयूडी को ये बात यहाँ पता चल जाती है, इसलिए वो तुरंत ही इस जगह पर आ जाती है, जहाँ वो जैसे ही जैंग को ऐसा करते हुए देखती है तो वो वैसे ही जैंग के लिए परेशान होते हुए उसे वहाँ रोकने जाने की कोशिश करती है, क्योंकि वो अटैक तो वहाँ जैंग की बॉडी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर रही थी। पर जैसे ही पैलेस मास्टर निंगयूडी जैंग को रोकने के लिए कहती है, वैसे ही जैंग की sword spirit demon night girl वहाँ एक काफी पावरफुल सा अटैक कर मिस निंगयूडी को वहीं रोक देती है। पर पैलेस मास्टर निंगयूडी इस अटैक को वहाँ ब्लॉक कर इस अटैक से बच जाती है। पर यह देख कर डीमन नाइट गर्ल वहाँ कहती है कि मिस निंगयूडी, तुम्हें यहाँ Luo Zheng की फिक्र करने की कोई भी जरूरत नहीं है। अब यह सुनकर पैलेस मास्टर निंगयूडी कहती है कि तुम्हारी थंडर फायर टेक्निक काफी ज्यादा डेंजरस है, इसलिए मैं यहाँ Luo Zheng का मरने का इंतजार नहीं कर सकती हूँ। अब इस पर डीमन नाइट गर्ल कहती है कि जैंग यहाँ खुद इस तरह से कल्टीवेट करना चाहता है, फिर तुम उसे यहाँ रोकने की कोशिश क्यों कर रही हो? और अगर तुम ऐसा ही करना चाहती हो तो मैं यहाँ थोड़ी देर तक तुम्हारे साथ खेल सकती हूँ। अब इतना कहते ही उन दोनों के बीच में काफी कमाल की फाइट स्टार्ट हो जाती है, जहाँ दोनों ही अपनी अपनी पावर के साथ आगे बढ़ जाती है और एक दूसरे की अटैक को ब्लॉक करते हुए वहाँ कहती है कि डीमन नाइट गर्ल, जहाँ तक मैं तुम्हारे बारे में जानती हूँ, कि एक स्वॉर्ड स्पिरिट को ह्यूमन ट्रांसफॉर्म में होने में लगभग हजार साल का वक्त लगता है, इसलिए क्या तुम मुझे बताना चाहोगे कि आखिर में तुम हो कौन? अब इस पर demon knight girl miss निंगयूडी के ऊपर अटैक करते हुए कहती है कि तुम्हारे बाल तो यहाँ काफी लंबे हो चुके हैं, पर ऐसा लगता है कि तुम्हारे पास नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है। वहीं इधर palace master निंगयूडी demon knight girl को डैमेज करने की काफी कोशिश करती है, पर उनका एक भी अटैक डीमन नाइट गर्ल को छू भी नहीं पाता है। इसलिए डीमन नाइट गर्ल वहाँ कहती है कि इस दुनिया में कई तरह की स्वॉर्ड स्पिरिट और सोल्स हैं। अब इस पर मिस निंगयूडी डीमन नाइट को डिफेंड करते हुए वहाँ कहती है कि तुम बिल्कुल भी इंसानों की तरह दिखाई नहीं देती हो, उल्टा Luo Zheng भी तुम्हें डीमन नाइट गर्ल कहकर बुलाता है, इसलिए शायद तुम किसी डीमन क्लेन से बिलोंग करती हो। अब इतना कहते ही मिस निंगयूडी वहाँ डीमन नाइट गर्ल के ऊपर एक अटैक कर उसे यहाँ से काफी बुरी तरह से पीछे ढकेल देती है और अपनी वेपन को डीमन नाइट गर्ल के गले पर तान देती है। अब इस पर डीमन नाइट गर्ल वहाँ कहती है कि तुम जैसे चाहे वैसे मेरे बारे में सोच सकती हो, पर अब पैलेस मास्टर निंगयूडी वहाँ सीरियस होते हुए कहती है कि तुम खुद को हमेशा ही एक क्वीन कहती हो, इसलिए मैं तुम्हें बता दूं कि जहाँ तक मुझे पता है डीमन नाइट क्लेन के अंदर टोटल तीन क्वीन है, तो जरूर तुम उन तीनों में से एक हो। अब यह सुनकर डीमन नाइट गर्ल को वहाँ थोड़ी सी हैरानी होती है, क्योंकि अब तक Luo Zheng को भी उसके बारे में इतना सब कुछ नहीं पता था। तभी अब पैलेस मास्टर निंगयूडी कहती है कि तुम जरूर डीमन नाइट क्लेन की क्वीन की मरी हुई सोल हो। अब यह सुनते ही demon knight girl palace master निंगयूडी के करीब आ कहती है कि तुम्हारे पास लंबे बालों की तरह नॉलेज भी काफी अच्छी है। अब इस पर पैलेस मास्टर निंगयूडी वहाँ कहती है तुम यहाँ मेरे इतने ज्यादा करीब मत आओ, क्योंकि मुझे अपने गुस्से को बचा करके रखना है। अब यह सुनते ही डीमन नाइट गर्ल यहाँ से जाते हुए कहती है ठीक है फिर तुम यहाँ Luo Zheng को प्रोटेक्ट करो, क्योंकि उसे अभी अपनी कल्टीवेशन को खत्म करने में कई दिन लगेंगे। तभी अब हमें फिर से Luo Zheng को दिखाया जाता है, जो कई दिनों तक थंडर फायर के अंदर कल्टीवेट करने के बाद अपनी बॉडी की 108 पॉइंट्स को सेंस करना स्टार्ट कर देता है। साथ ही रेड ड्रैगन वहाँ उसे आगे बताता है कि तुम्हें थंडर फायर का यूज कर अपनी बॉडी के 108 पॉइंट्स को एक्टिवेट करना है, जिसके बाद तुम्हारी बॉडी की कल्टीवेशन इतनी ज्यादा इम्प्रूव हो जाएगी कि तुम्हारी बॉडी के अंदर से स्पिरिचुअल एनर्जी का निकलना भी बंद हो जाएगा। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि जैंग जैसे ही अपनी बॉडी के 108 पॉइंट्स को एक्टिवेट करता है, वैसे ही उसकी बॉडी कल्टीवेशन पूरे के पूरे एक लेवल में ब्रेक थ्रू कर जाती है। जहाँ ऐसा होने के बाद ही Luo Zheng वहाँ सोचने लगता है कि मुझे पता नहीं था कि जब मेरी बॉडी कल्टीवेशन इम्प्रूव होना बंद हो जाएगी तब मैं अपने स्पिरिचुअल कल्टीवेशन में भी ब्रेक थ्रू कर लूंगा। तभी वो रेड ड्रैगन वहाँ फिर से कहता है कि तुम्हारे बॉडी के 108 पॉइंट्स एक्टिवेट होने के बाद में तुम्हारे बॉडी के अंदर का वाइटल एसेंस काफी ज्यादा पावरफुल हो जाएगा। पर तभी इतने में ही वहाँ पैलेस मास्टर निंगयूडी आ जाती है, जो जैंग के कल्टीवेशन के ब्रेक थ्रू को देख करके वहाँ कहती है फाइनली तुम डिवाइन कोर रियल में ब्रेक थ्रू कर चुके हो, इसलिए अब तुम्हें इमॉर्टल टाउन में जाने के लिए रेडी हो जाना चाहिए। तभी अब अगले दिन हम क्लाउड पैलेस के अंदर देखते हैं, जहाँ पर Luo Zheng palace master निंगयूडी के साथ जाने के लिए तैयार हो ही रहा होता है कि तभी वहाँ बाइली सीनियर पेतियान और सीनियर फ्यूरी के साथ आते हुए कहता है कि जैंग, तुम यहाँ अपने साथ हमें क्यों नहीं लेकर जाना चाहते हो? अब यह सुनकर जैंग वहाँ कहता है कि इमॉर्टल टाउन काफी ज्यादा खतरनाक जगह है, ऊपर से वहाँ से वापस आने वाले लोग काफी ज्यादा कम है। साथ ही मुझे पता नहीं था कि तुम लोग यहाँ मेरे साथ में जा सकते हो या नहीं। अब यह सुनते ही वो तीनों ही लोग वहाँ जैंग के साथ जाने के लिए रेडी हो जाते हैं, जिस पर मिस निंगयूडी की मास्टर वहाँ पांच टोकन को बाहर निकालते हुए इन सभी लोगों के पास भेज देती है और कहती है कि तुम लोग काफी ज्यादा खतरनाक जगह पर जा रहे हो, इसलिए तुम सभी अपने अपने टोकन के अंदर अपने सोल एसेंस को छोड़ दो ताकि तुम लोगों को कुछ हो तो हमें यहाँ पता चल जाए। अब इतना कहते ही वो सभी लोग वहाँ अपने अपने टोकन के ऊपर अपने सोल एसेंस से मार्क लगा देते हैं, जहाँ ऐसा करते ही हम वहाँ देखते हैं कि फॉर्मेशन मास्टर भी किसी तरह की फॉर्मेशन को उन सभी लोगों के अंदर डाल देते हैं और कहते हैं कि वो फॉर्मेशन तुम लोगों को जल्दी से रिकवर करने में मदद करेगी। पर तभी अब हम वहाँ देखते हैं कि वो इमॉर्टल लैम्प अपने अंदर किसी तरह के पोर्टल को एक्टिवेट करते हुए वहाँ ओपन हो जाता है, जहाँ सबसे पहले पैलेस मास्टर निंगयूडी अपनी टोकन के अंदर जाते हुए उस इमॉर्टल लैम्प के पोर्टल के अंदर चली जाती है। अब यह देखकर बाकी सभी भी एक एक कर वहाँ उस इमॉर्टल लैम्प के पोर्टल के अंदर चले जाते हैं। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.